नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का हमारे इस चैनल पर। आज की video बहुत ही खास होने वाली है, तो आप इस video को अंत तक जरूर देखना। दोस्तों, गलतियां तो सभी से होती है और अगर ये गलती ग्रहण काल के दौरान हो जाए, खासकर गर्भवती महिलाएं ग्रहण काल को लेकर काफ़ी चिंतित हो जाती हैं। तो आज हम बात करेंगे कि अगर आपने ग्रहण काल के दौरान कोई गलती या भूल चूक की है तो क्या उपाय करके आप ग्रहण के असर से, ग्रहण के दोष से बच सकते हैं। तो दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार ग्रहण काल को देखना अशुभ माना जाता है। अगर आपने गलती से जाने अनजाने ग्रहण देख लिया है तो इसका बुरा असर हमारे जीवन पर पड़ता है। कहा जाता है कि ग्रहण देखने से हमारे जीवन पर भी ग्रहण लग जाता है। अगर आपने ग्रहण काल के दौरान खाना, पीना, सोना आदि जैसी कोई भी गलती की है तो उसका दोष आपको भुगतना पड़ता है। अधिकांश ग्रहण दिन के समय लगते हैं और ऑफिस जाने वाले लोग या किसी को ऐसा काम आ जाए जिसे टाला ना जा सके और आपको सूर्य ग्रहण या Chandra grahan के दौरान यात्रा करनी पड़े, तो उस दौरान अगर आपने गलती से ग्रहण को देख लिया है तो इन उपायों को करके ग्रहण से बचा जा सकता है। यदि विवाहित स्त्री या पुरुष गलती से ग्रहण देख लें तो उनके दाम्पत्य सुख में कमी आ जाती है और उनके बीच लड़ाई झगड़ा या मनमुटाव होने लगता है। video ध्यान से सुनिएगा। हमारे चैनल का मकसद जन कल्याण और हिन्दू धर्म के महत्व को आप तक पहुंचाना है। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि हमारी रोज़ आने वाली video आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो ध्यान से सुने दोस्तों, खासकर गर्भवती महिलाओं को ग्रहण नहीं देखना चाहिए। उन्हें इस दौरान खास सावधानियों को बरतना चाहिए। अगर किसी गर्भवती स्त्री ने गलती से ग्रहण को देख लिया है या कोई भूल चूक कर ली है तो ईश्वर से क्षमा याचना मांगकर आप गंगा जल वाले पानी से नहा लें और उसके बाद जो वस्त्र आपने ग्रहण काल के दौरान पहने थे उन्हें हटा दें, दोबारा ना पहने। आप सूर्य भगवान की उपासना करें, रोज़ सुबह सूर्य को जल अर्पित करें। आप घर में पूजा स्थल पर एक सूर्य यंत्र स्थापित करें और रोज़ विधिवत उसकी पूजा अर्चना करें व सूर्य के मंत्र ओम घृणी सूर्याय नमः का जाप करें। दोस्तों, इस दोष से बचने के लिए आप सूर्य कवच स्त्रोत का पाठ भी कर सकते हैं। ध्यान से सुने दोस्तों, आप गुड़, सोना, तांबा और गेहूं, ध्यान से सुनिएगा, आपको गुड़, सोना, तांबा और गेहूं इनमें से किसी भी चीज़ का दान करना है। इससे ग्रहण का दोष कम होता है। तो आप इन वस्तुओं को दान करें। तांबे का कड़ा आप दाहिने हाथ में धारण करें। ग्रहण का दोष दूर करने के लिए आप आठ रविवार दोपहर के समय लाल गाय को दोनों हाथों में गेहूं भरकर आपको गाय को अपने हाथों से खिलाना है।
तो इन उपायों से आप अपने ग्रहण के दोष को कम कर सकते हैं। और ये उपाय गर्भवती स्त्री हो या बच्चा, बूढ़ा, कोई भी हो, इन उपायों को करके आप ग्रहण के दोष से मुक्ति पा सकते हैं। और गर्भवती महिलाओं को मन में किसी भी तरह का वहम नहीं रखना है, बस सूर्य उपासना करनी है और आपका गर्भ में पल रहा बच्चा एकदम सुरक्षित रहेगा। तो ये थी ग्रहण को लेकर, दोष को लेकर एक छोटी सी जानकारी। मिल।